ओम नमः शिवाय दोस्तों, महाशिवरात्रि पर आपको क्या खाना है और क्या नहीं खाना है और क्या क्या ज़रूरी है खाना, इस वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताऊंगी कि महाशिवरात्रि के दिन आपको शिवलिंग पर ऐसी कौन सी चीज़ चढ़ा देनी है या फिर ऐसी कौन सी चीज़ है आपको जो खा लेना है जिससे आपको लाभ ही लाभ हो, आपके धन दौलत की प्राप्ति हो आपके घर में। इसलिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखनी है और ज़रूर देख लेना है। मानकर चलिए अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो यकीन करिए कि आपको बहुत सी चीज़ों का ज्ञान मिलेगा। इससे हम आपको और भी सटीक जानकारी दे सकेंगे और मैं यह भी यकीन से कह सकती हूँ कि आपकी हर मनोकामना अवश्य पूरी होगी, क्योंकि अभी तक काफ़ी लोगों ने यह उपाय किया है, इसलिए आपको भी बता रहे हैं ताकि आप भी महाशिवरात्रि पर ये उपाय कर सके अपने लिए और दूसरों के लिए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जिससे कि हर भारतीय नागरिक लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके, तो आपको कमेंट्स में हर हर mahadev भी अवश्य लिखें। दोस्तों, आपको कौन सी चीज़ है जो भूलकर भी नहीं खानी चाहिए? हमारी माताएं और बहनें महाशिवरात्रि का व्रत रखती हैं और उनका व्रत खंडित ना हो जाए, इसके लिए माताएं और बहनों को यह बातों की आवश्यकता ध्यान में रखना चाहिए कि वह क्या खा रही हैं और क्या नहीं खा रही। दोस्तों, महाशिवरात्रि साल भर में सिर्फ एक ही बार आती है और इस व्रत के किए गए उपाय एवं कार्य से लाभ ही लाभ होता है। भगवान mahadev की कृपा विशेष रूप से होती है। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर शिवरात्रि के दिन कुछ ऐसा या फिर वैसा खा लिया जाए तो mahadev का क्रोध का सामना करना पड़ता है उस व्यक्ति को। इस वीडियो को आप लोग mahadev की कृपा से पूरा देख लेना तो आपको पता चल जाएगा कि शिवरात्रि को आपको क्या खाना है और क्या नहीं खाना। एक छोटी सी गलती आपका व्रत भंग कर सकती है और एक छोटा सा कार्य आपका व्रत पूरा कर सकता है। mahadev की कृपा दृष्टि पाने के लिए महाशिवरात्रि का पर्व साल का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है। दोस्तों, यह साल भर का सबसे बड़ा दिन होता है mahadev को प्रसन्न करने का। और इस दिन दोस्तों हम आपको विशेष रूप से बताएंगे कि सबसे पहले इस वीडियो में आपको क्या करना है क्या नहीं करना। महाशिवरात्रि के दिन आपको कौन सी चीज़ अवश्य खाना है और कौन सी चीज़ नहीं खानी है, बिल्कुल भूल कर भी नहीं खानी, जिससे आप साल भर mahadev की कृपा हमेशा आप पर बनी रहे। तो आपको बताते हैं वो उपाय, आपकी हर मनोकामना जो पूरी हो सके। मनोकामना पूरी करने के लिए उपाय ही बताएंगे दोस्तों। और इस वीडियो में हम आपको यह भी बताएंगे कि शिवरात्रि के दिन mahadev पर ऐसी कौन सी वस्तु चढ़ा देने से mahadev पर अत्यंत लाभ ही लाभ होगा। दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देख लेना। चलिए जान लेते हैं महाशिवरात्रि 2024 में कब मनाई जाएगी और व्रत में आपको क्या खाना है और क्या नहीं खाना। और क्या दोस्तों दोस्त शिवरात्रि 8 मार्च 2024 की मनाई जाएगी। इस देश के पूरे भगवान शिव के मंदिर में भीड़ लगेगी। कई लोग इस पावन पर्व पर भगवान को प्रसन्न करने के लिए उपवास रखते हैं। उपवास रखने से मन को शांति मिलती है। अगर आप भी इस अवसर पर उपवास रखते हैं तो अपनी सेहत को विशेष ध्यान रखें और साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि इस अवसर पर क्या खाएं और क्या ना खाएं। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, तो इस बारे में विस्तार से आपको बताती हूँ। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखना। आपको यह भी बताऊंगी कि आप mahadev पर ऐसी कौन सी चीज़ चढ़ा दोगे जिससे आपको mahadev का सबसे जल्दी प्रसन्न होने का मनोवांछित फल प्राप्त हो। इस व्रत में कई उपवास में फलहार का बहुत महत्व माना जाता है। फलों के सेवन से व्रत में भक्तों की ऊर्जा भक्तों के ऊर्जा प्राप्त होती है और मिलती है और उन्हें कमजोरी भी महसूस नहीं होने देती। फलों को खाने से हमें पूरी पोषक तत्व की आपूर्ति भी होती है। फल सिर्फ एनर्जी बढ़ाने का ही काम नहीं करते, बल्कि स्वास्थ्य को भी कई फायदे प्राप्त होते हैं। आप व्रत में सेब, अनार, केला, अंगूर, संतरा जैसे फल खा सकते हैं। इन्हें खाने से पहले आपको शरीर में हाइड्रेट बना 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 रहेगा और पेट भी खाली महसूस नहीं होगा। महाशिवरात्रि के दिन आपको ये फल जरूर सेवन करना है। आपको भगवान mahadev की कृपा होगी, आप हर एक मनोकामना पूर्ण होगी आपकी। चलो अब बताते हैं हेल्दी जूस कौन सा है जो आपको पीना है। शिवरात्रि पर आप जूस का भी सेवन कर सकते हैं। जूस पीने से आपको कमजोरी महसूस नहीं होगी और पूजा पाठ में उत्साह भी रहेगा। जूस आपको ऊर्जा भी प्रदान करेगा, जिससे आपको शरीर में फुर्ती तरोताज़ा रहेगी। उपवास के दौरान आप नारियल का पानी भी पी सकते हैं। यह फ्रूट जूस भी पी सकते हैं, जैसे अनार का जूस, संतरे का जूस, मौसमी का। और दोस्तों, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह भी है कि हमारे शरीर में ठंडक भी रखता है और हमारे शरीर को शीतलता भी प्रदान करता है, क्योंकि पूरे दिन आप व्रत को रखने या करने में अच्छे से महसूस करें शरीर को। अगली वस्तु जान लेते हैं, कुट्टू का आटा। जैसे कि महाशिवरात्रि के उपवास के दौरान अनाज खाने की सख्त मना होती है। हालांकि आप कुट्टू के आटे का सेवन कर सकते हैं। आप कुट्टू कुट्टे के आटे से पकौड़ी, पूड़ी, व्रत वाली आलू की सब्जी खा सकते हैं, लेकिन आपको यह सब शाम के वक्त खाना है। कुट्टू के अलावा आप आटा भी ले सकते हैं, साबूदाने का आटा और सिंगाड़े का आटा या इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इस इसे आपको अवश्य खाना चाहिए, क्योंकि जो लोग महाशिवरात्रि का व्रत करते हैं वो इसका सेवन कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोग शाम के समय खाते ही नहीं और कुछ लोग नहीं खाना पसंद करते, क्योंकि वह लोग सोचते हैं एक दिन के लिए क्या खाना चाहिए, इसलिए वह फल रखकर ही अपना व्रत पूरा करते हैं। और वैसे भी व्रत में चार सब्जियों का सेवन शुद्ध आहार समझा जाता है, यानी माना जाता है। यही वजह है कि व्रत में भक्तों के लिए यह उपयुक्त आहार होता है। आप अपने व्रत वाले खाने में आलू के साथ साथ कद्दू और अरबी की सब्जी भी शामिल कर सकते हैं। इन सब्जियों को बनाते वक्त आप लोग व्रत में सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं और पांच ड्राई फ्रूट भी आप उपवास के दौरान आपके लिए ऐसा भोजन जरूरी है जो आपके पेट को लंबे समय तक भरा रखे और आपको ना तो कमजोरी महसूस हो और ना ही ऊर्जा की कमी झेलनी पड़ सके। इस मौके पर आपको हाइड्रेट आपको मदद कर सकता है, ना आपके पेट के भरा रखेगा बल्कि आपको ऊर्जा भी बरकरार रखने में मदद करेगा। और इस समय आपको क्या नहीं खाना, भुना हुआ शिवरात्रि के व्रत में आपने खाने से परहेज करना है। अगर व्रत में आप तला भुना खाते हो तो आपके पाचन में परेशानियां हो सकती है। मुख्य रूप से आपको अपच, कब्ज, गैस, एसिडिटी की भी समस्या हो सकती है, उसका सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में बिल्कुल भी आपको भूलकर भी तला भुना गलती से भी नहीं खाना। दोस्तों, इतना उपाय आपने महाशिवरात्रि से पहले कर लिया तो यकीन मानिए इस आहार को करने से, इस व्रत को करने से भगवान शिव से आपको कोई भी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। दोस्तों, दूसरी चीज़ तो आपको महाशिवरात्रि से पहले लानी होगी, वह है शिवपुराण की पुस्तक। दोस्तों, बहुत से लोगों के पास शिवपुराण है, लेकिन अभी भी ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके पास शिवपुराण की पुस्तक घर में नहीं है। और अगर आप इस महाशिवरात्रि शुरू होने से पहले एक शिवपुराण की पुस्तक, ग्रंथ की पुस्तक अपने घर घर में लाकर पूजा घर में स्थापित कर देते हैं और महाशिवरात्रि पे एक सोमवार का शिवपुराण के अध्याय के पहले ही या इससे थोड़ी सी भी पूजा करते हैं तो सिर्फ इतना ही नहीं उपाय थोड़ी पूजा करते हो तो उपाय मानकर चलते हो तो दोस्तों आप घर में जितनी भी नकारात्मक शक्ति होगी उनका नाश हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति आपके घर का घर पर काला जादू या फिर काली विद्या करवाने की कोशिश भी करेगा तो इन सब पर उसका असर नहीं होगा। और अगर आप शिवरात्रि के व्रत, शिवरात्रि के बाद प्रत्येक सोमवार को शिवपुराण की थोड़ी सी भी पूजा करेंगे या इसके अध्याय को पढ़ेंगे तो इससे आपके घर में बरकत ना कि उन्नति का भी वास होगा। इस शिवरात्रि के बाद आपके घर के प्रत्येक सदस्य को भाग्य उदय हो जाएगा। और दोस्तों, आप भी इस महाशिवरात्रि से पहले शिवपुराण की पुस्तक घर ले आना अवश्य दोस्तों। और तीन ती, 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 तीसरा है हमारा त्रिशूल। दोस्तों, आपको ये बता दें कि आपको गुप्त शत्रु अपने आप बन जाते हैं। जब भी आप अपने जीवन में उन्नति करते हो तब आपके रिश्तेदार आपके शत्रु सभी बन जाते हैं और वह ऐसे कुछ ना कुछ सोच लेते हैं और कोशिश करते हैं जिससे आपको नुकसान हो। और अगर आप चाहते हैं कि कभी इस प्रकार की परेशानी का सामना ना हो तो आपको ये करना है कि शिवरात्रि पर, महाशिवरात्रि यानी।
शिवरात्रि पर आपको पहले एक छोटा सा त्रिशूल खरीद कर आपके घर लाना है और आपको उसमें त्रिशूल को पूजा घर में रखकर इस त्रिशूल को स्थापित कर देना अपने पूजा घर में। सिर्फ इतना ही उपाय अगर आपने महाशिवरात्रि से पहले कर लिया तो आपके लाखों शत्रु से आपके खिलाफ खड़े हो जाएंगे, लेकिन वह आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। इस उपाय को अगर महाशिवरात्रि के पवित्र दिन से पहले किया जाए और महाशिवरात्रि के दिन थोड़ा सा त्रिशूल का धूप धाप दिखा दिया जाए, या यकीन मानिए यह त्रिशूल आपके लिए किसी सुरक्षा कवच से ज़्यादा बहुत ज़्यादा ही कुछ कहलाएगा। शत्रु के आपके लिए खिलाफ भी खड़े हो जाएंगे, लेकिन आपका कुछ नहीं कोई बिगाड़ पाएगा। भगवान की आशीर्वाद आपको मिलना ही मिलना है। और तो दोस्तों, महाशिवरात्रि से पहले आप यह चीज़ अपने घर के पर अवश्य ही लेकर आ जाएं और इन चीज़ों से जुड़े उपाय भी अवश्य ही करें। अगर आप भी भगवान bholenath को दिल से मानते हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों कमेंट्स में हर हर mahadev अवश्य लिखें। और आगे भी मैं आपको ऐसे ही हर हर mahadev की वीडियोस लाती रहूँगी और जानकारी देती रहूँगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय bholenath, जय mahadev की।